Hi everyone, welcome back to Shalini classes. First of all good afternoon, good evening. कैसे हैं आप सब? होपफुली सभी बहुत अच्छे होंगे, काफ़ी बढ़िया होंगे। चलिए आइए करते हैं शुरुआत आज की इस क्लास की, जहां पर हम कंप्यूटर का एक मॉडल पेपर का सेट पूरा मैं करवाने वाली हूं आपको। ध्यान से देखिए, जैसे मैंने आपको संस्कृत का करवाया था, देखा था आपने? अगर आप सभी ने उसको नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। मैंने आपको संस्कृत का एक मॉडल पेपर पूरा करवाया था। ऐसे में कंप्यूटर का भी एक यूनिक सा मॉडल पेपर आपको यहाँ पर करवाने वाली हूँ, तो ध्यान से देखिए। कोई दिक्कत होगी तो पूछने की पूरी कोशिश करिएगा कि चीज़ें आपकी सॉल्व आउट हो जाए और आप आराम से इन चीज़ों को कर लें। आप जुड़े हैं मेरे साथ, मैं हूँ शालिनी, सभी का स्वागत है Shalini Classes. जितने फ्रेंड्स यहाँ पर आए हैं प्लीज़ टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, ताकि जब भी लाइव क्लास अपडेट हो, जो कुछ भी चीज़ें, सारी क्लास जो अब दिन वगैरह में होती थी, ये मान के चलिए कि आपको इवनिंग के टाइम पर ही मिलेगी, वो भी छः सात के बाद ही आपको हर चीज़ पूरी अवेलेबल तरीके से अब होगी। सात आठ नौ दस रात में कितने बजे आपको चीज़ें मैं इस तरीके से करके दूंगी। बाकी जो भी टेलीग्राम पर होगा अपडेट होगा, इसलिए टेलीग्राम ज्वाइन रखिए जब तक एग्जाम और चीज़ें नहीं हैं, ठीक है। तो जब आपको जम के पढ़ना है और मुझे भी हर चीज़ को आपको प्रॉपर तरीके से करा देना है। चलिए आइए, बिल्कुल भी वक्त को नहीं वेस्ट करते हैं। और ये कंप्यूटर का मॉडल पेपर है। मॉडल पेपर का मतलब है कंप्यूटर के ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो पेपरों में ही हमेशा रिपीट हुए हैं, आए हुए हैं। पूरा का पूरा सेट जैसे अठारह क्वेश्चन का आता है, वैसे मैंने हूबहू यहाँ पर लिया हुआ है। तो आइए शुरुआत करते हैं कंप्यूटर के प्रश्नों की, जहाँ पर सबसे पहले शुरुआत होगी आपके ऑब्जेक्टिव वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी कि बहुविकल्पी क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने स्क्रीन पर आंसर बताइए। कंप्यूटर का मुख्य कार्य आंकड़ों को परिवर्तित करना है, तो किस में कन्वर्ट करना है? सूचना में, लिनक्स में, यूनिक्स में, इनमें से कोई नहीं। बताइए कौन सा ऑप्शन है करेक्ट होगा। कंप्यूटर का मुख्य कार्य आंकड़ों को परिवर्तित करना है, तो इन सब में से कौन सा ऑप्शन होगा? सूचना में, यूनिक्स में, लिनक्स में, इनमें से कोई नहीं। कंप्यूटर का मेन जो वर्क है वो डाटा को जो हम चेंज करते हैं, कन्वर्ट करते हैं, वो सारी चीज़ें क्या होती हैं, तो ये ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर मेन वर्क होता है जो डेटा है उनको एक इन्फॉर्मेशन में चेंज करना, एक राइट इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट करना। तो आपका ए ऑप्शन इस क्वेश्चन के लिए, अगर आप ए के साथ जा रहे हैं आपको एक नंबर आसानी से मिल जाएगा। दूसरा यहाँ पे आपके साथ है प्रोसेसिंग कहलाती है। जो प्रोसेसिंग होती है वो क्या कहलाती है? डेटा को व्यवस्थित करना, डेटा की गणना करना, उपयुक्त दोनों इनमें से कोई नहीं। तो आपके सामने यहाँ पे ऑप्शंस कई सारे दिए गए हैं। तो प्रोसेसिंग करने वाली जो चीज़ें हैं वो क्या है, प्रोसेस करने की जो बातें हैं वो सब क्या है, उस चीज़ें क्या है, कोई आइडिया है? प्रोसेस का मतलब है कि आपने कोई इनपुट दिया तो उस पर कोई काम होगा, कुछ आपको रिजल्ट मिलेगा। तो ये ध्यान रखिएगा कि आपका सी ऑप्शन यहाँ पर सही होगा, जहाँ पे डेटा को आप क्या कर रहे हो, व्यवस्थित कर रहे हो, पूरी तरीके से उसको अरेंज कर रहे हो, उनकी कैलकुलेशन कर रहे हो, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट होगा। प्रोसेसिंग जो कहलाती है वो डेटा को अरेंज करना और डेटा की गणना करना, ये आपको ध्यान में रखना है। तो प्रोसेसिंग के बारे में आपका ये चीज़ें यहाँ पर पूरी तरीके से क्लियर हो गया।
ठीक है, उपयुक्त दोनों। अब हम आगे बढ़ते हैं इसी के साथ दो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया। तीसरा यहाँ पर हार्डवेयर शब्द का अर्थ है कंप्यूटर के। तो हार्डवेयर शब्द का जो मीनिंग है, अर्थ है, वो क्या है? अनुदेशों से है, भौतिक पुर्जों से है, बैच सिस्टम से है, ऑपरेटिंग सिस्टम से। हार्डवेयर शब्द की जो मीनिंग है वो यहाँ पर क्या है, क्या होगी, कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, जल्दी से बता, ध्यान रखिएगा। हार्डवेयर का मतलब इसको हम टच कर सकते हैं अपने फिंगर टिप्स से, यानी कि वो आपका भौतिक पुर्जा, एक फिजिकल पार्ट, सामान, ऐसी चीज़ें होंगी जिनको आप आराम से छू सकते हैं। आगे बढ़ते हैं इसी के साथ सॉफ्ट कॉपी का एक आउटपुट है, तो हार्ड कॉपी क्या है? सॉफ्ट कॉपी की हम बात करते हैं तो वो एक आउटपुट के जैसे है, पूरा का पूरा क्या आउटपुट है। तो जो हार्ड कॉपी या और चीज़ें हैं वो क्या है? भौतिक पुर्जा है, प्रिंटेड आउटपुट है, प्रिंटेड डिवाइस है, उपरोक्त सभी। तो सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट है, पूरे तरीके से वो आउटपुट जैसा है। तो हार्ड कॉपी क्या होती है? हार्ड कॉपी जो होती है वो प्रिंटेड आउटपुट है, जो आपको पेपर के पेज में निकल के मिलता है। अभी जो आपको ये स्क्रीन पर दिख रहा है हार्डवेयर, ये आप छू नहीं सकते हैं। छू सकते हैं क्या? नहीं, ये आपको दिख रहा है, ये हमको भी दिख रहा है, मैं भी नहीं छू सकती, सॉफ्ट कॉपी के रूप में है। लेकिन अभी यही चीज़ हम प्रिंट करवा के पेज में छपवा लेते हैं प्रिंट आउट, तो हार्ड कॉपी के रूप में आ जाता है, तो वो आपका सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी होता है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की मुख्य विशेषता जो होती है वो क्या होती है? इसमें भी ये विरासता का गुण होता है, विस्तारता खूब एकदम एलोबोरेट करके चीज़ें होती हैं, अत्यंत सरल प्रोग्राम होता है, बहुत ईजी वर्क होता है, लगभग सभी विभागों में प्रयोग इसका होता है, उपरोक्त सभी। तो फिफ्थ के लिए राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? फिफ्थ के लिए राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जिसमें M S Word, M S Excel, PowerPoint, Excel, ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो आपकी विशेषता पूछ रहा है तो विस्तारता का गुण, सरल प्रोग्राम, ये सारी चीज़ें इसमें आएंगी, इसलिए डी ऑप्शन आपका फिफ्थ का डी करेक्ट होगा। तो फाइव में से फाइव मिला, फाइव आउट ऑफ फाइव मिला, उम्मीद है कि मिला होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। कहीं भी कोई प्रॉब्लम है तो पूछ लीजिएगा कमेंट बॉक्स में। इस तरीके के पांच क्वेश्चन आपको यूनिक हो गए। अब आपको देखो यहाँ पर हर जगह से पांच क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट पूछ लिया, इस तरीके से पूछा जाता है और हमेशा आया तो ध्यान रखना होगा। आगे बढ़े, यहाँ तक क्लियर है सभी का? होपफुली कि कोई समस्या नहीं होगी। चलो अब बात कर लेते हैं अति लघु थ्री की, जो आपके वेरी शॉर्ट वाले क्वेश्चन हैं उनको भी ध्यान में देकर देख लेते हैं कि क्या चीज़। देखो बुक्स और सीरीज़ में भी आपको सेम आंसर्स नहीं मिलेंगे, चीज़ें ऐसी ही मिलेंगी लेकिन काफ़ी बड़े बड़े रहेंगे, तो आपको इतना नहीं लिखना, आपको थोड़ी थोड़ी चीज़ें ही करके लिखनी है। सिक्स क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है सॉफ्टवेयर क्या है। मैंने आपको जो महामैराथन ली थी उसमें भी बताया था और जो वैसे क्वेश्चन के फॉर्म में करा उसमें भी आपको सेम चीज़ें बताई हैं, आंसर्स अलग अलग हैं। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि सॉफ्टवेयर क्या है, तो ऐसे हार्डवेयर क्या होता है ये भी पूछ सकता है, इनके जो और पार्ट्स होते हैं वो भी पूछ सकता है। तो क्वेश्चन आते हैं इसी तरीके से सिंपल, बहुत छोटा सा प्रश्न आपको दिख रहा है और इसका छोटा सा ही आंसर आपको लिखना है। लिखा हुआ है जो इस पर आंसर रिटर्न है वो मैं पूरा रीड आउट करके बता दें, तो वो आपको ध्यान में रखना है कि कंप्यूटर सॉफ्टवेयर कंप्यूटर सिस्टम का एक हिस्सा है, एज अ पार्ट है, एक वो एक हिस्सा है ना, एक महत्वपूर्ण पार्ट है जिसमें डेटा या कंप्यूटर निर्देश शामिल, जो डेटाज होते हैं चाहे वो नंबर के फॉर्म में, अल्फ़ाबेट के फॉर्म में हो या कंप्यूटर के जो इंस्ट्रक्शन होते हैं वो उसमें पूरे शामिल होते हैं, उसमें ऐड होते हैं। कंप्यूटर के हार्डवेयर को संचालित करने के विभिन्न प्रकार के निर्देशों के सेट और कंप्यूटर प्रोग्राम्स का यूज़। कंप्यूटर को प्रॉपरली वर्क करना है या उसके हार्डवेयर प्रॉपर तरीके से वर्क करे तो बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस का सेट होता है जो पहले से बनाकर कंप्यूटर में इनबिल्ट किया जाता है ताकि वो उसके बेस पे क्या करे, वर्क कर पाए, उसके बेस पे वो परफॉर्म कर पाए, उसके बेस पे वो काम कर पाए, जिसे हम सॉफ्टवेयर कहते हैं, जो एक कंप्यूटर को ये बताता है कि क्या करें। सॉफ्टवेयर में सारी चीज़ें पहले से डालकर रहती हैं, उसमें ऐसे ऐसे इनपुट्स ऐड किए रहते हैं कि जब भी ऐसा कोई आदेश मिलता है या कोई इंस्ट्रक्शन मिलता है, कुछ भी मिलता है, तो वो उस पर वैसे हूबहू काम करके देने की पूरी वर्किंग करते हैं। तो ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा। सॉफ्टवेयर के बारे में जितना भी कुछ दिया है वो पूरी तरीके से यूनिक आपको यहाँ पर आना चाहिए और पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये सॉफ्टवेयर का आपका दो नंबर का क्वेश्चन एक नंबर में आ जाएगा, तो ध्यान रखिएगा। हार्डवेयर भी पूछ सकता है सेम तरीके से, और भी क्वेश्चन आ सकते हैं। अब आपको यही वाला आंसर लिखना तो स्क्रीनशॉट भी फिलहाल टेलीग्राम पर दे देंगे, तो लिखने की जरूरत, इसलिए कहते हैं टेलीग्राम, टेलीग्राम का नाम Shalini Classes है, टेलीग्राम से अगर कनेक्टेड है तो आपको ये सारी चीज़ें वहाँ पर मिल रही हैं, बिल्कुल भी लिखने की ज़रूरत नहीं, बस देखते चलिए और थोड़ी रीड करते चलिए। आगे आइए, फिर यहाँ पर आउटपुट किसे कहते हैं, ये आपका सातवां क्वेश्चन है। अब इनपुट किसे कहते हैं, आउटपुट किसे कहते हैं, ये बेसिक बेसिक चीज़ें तो कंप्यूटर में आनी ही आनी है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि यह वह क्रिया है जो प्रयोक्ता को परिणाम उपलब्ध कराती है और ये दृश्य प्रदर्शन और मुद्रित वितरण के रूप में हो सकती है। जहाँ पर जैसे आउटपुट का मतलब क्या है, रिजल्ट निकलना। आपने एक इंस्ट्रक्शन दिया कि आपने उसको टू प्लस टू ऐड करने को दिया या आपने उसको फ्रैक्शन निकालने, कुछ भी ऐसी चीज़ें को दिया है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि आउटपुट क्या है। इसका मतलब यहाँ पर हूबहू तरीके से रिजल्ट की बात है कि रिजल्ट एक्चुअल में क्या आपने कोई इनपुट दिया, इंस्ट्रक्शन को दिया है, तो वो चीज़ें वहाँ पर आनी चाहिए कि हाँ ऐसी चीज़ें हैं, ये चीज़ों पे ऐसा काम होना चाहिए। तो ये चीज़ें आपको क्लियर तरीके से समझनी होगी, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं एट्थ, यहाँ पर इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है, ये सारी चीज़ें क्या हैं, इनके बारे में यहाँ पर ध्यान रखना है। इंटरनेट एक्सप्लोरर के बारे में यहाँ पर चीज़ें आती हैं तो बहुत ही प्रॉपर तरीके से ध्यान में रखना होगा। इंटरनेट एक्सप्लोरर नामक वेब ब्राउज़र एक निर्म का निर्माण माइक्रोसॉफ्ट, देखो ये इंटरनेट एक्सप्लोरर के बारे में है तो ये एक वेब ब्राउज़र, जैसे आपके फ़ोन में क्रोम है, आप जब कोई भी चीज़ कहते हैं सर्च करिए तो कहाँ सर्च करते हैं, गूगल पे बना होता है जी, वहाँ पर जाकर करते हैं, और एक गोल गोल सा क्रोम बना होता है वहाँ करते हैं, तो वो गूगल क्रोम है, वो और एक गूगल है, तो गूगल क्रोम एक ब्राउज़र है, लेकिन गूगल जो है वो एक सर्च इंजन है। तो ये इंटरनेट एक्सप्लोरर भी जो होता है ये एक वेब ब्राउज़र होता है। तो इंटरनेट एक्सप्लोरर नामक एक वेब ब्राउज़र है जिसका निर्माण माइक्रोसॉफ्ट ने ही किया है, इसको भी माइक्रोसॉफ्ट ने ही बनाया है, बिल गेट्स ने। इसके द्वारा इंटरनेट पर फैली जो आधार सूचनाएं हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो अनलिमिटेड जानकारियाँ हैं, डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट के बारे में कंप्यूटर की स्क्रीन पर वो आपको ला के दे देते हैं, आप उनको डाउनलोड भी कर सकते हो, सेव करके रख भी सकते हो। माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा 1995 में ये विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम बना था, जहाँ पर ये सारी चीज़ें उसमें डाली गई, ऐड की गई, फिर बहुत सारे और भी सॉफ्ट ब्राउज़र जो है वो लॉन्च कर दिए गए। सिर्फ एक ही ब्राउज़र नहीं है, बहुत ओपरा है, फायरफॉक्स है, मिनी है, बहुत सारे इससे इंटरनेट एक्सप्लोरर यहाँ पर है ही है।
मोजिला है, जिसको मोजिला सफारी कहा जाता है, तो वो भी क्या है, एक वेब ब्राउज़र। तो ऐसे आपको कई सारी चीज़ें ध्यान में रखनी होंगी। ये सारे के सारे क्या है, वेब ब्राउज़र्स हैं। सर्च इंजन और ब्राउज़र में अलग अलग डिफरेंस है, ठीक है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नाइन देखते हैं। एम एस आउटलुक है, ये भी एम एस ऑफिस का ही है। एम एस आउटलुक क्या होता है? एम एस आउटलुक माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से पेश किया गया है। ये एक इन्फॉर्मेशन मैसेंजर होता है। जी हाँ, जैसे आप ईमेल करते हैं, ऑफिस जाते हैं तो बहुत सारे, जैसे लॉगिन हो गया, लॉग आउट हो गया, तो लोग ईमेल के थ्रू जीमेल पे आईडी बनाते हैं, अकाउंट बनाते हैं, वहाँ के थ्रू करते हैं। लेकिन एम एस आउटलुक पे भी यही सारे काम होते हैं, जहाँ पर आप इंफॉर्मेशन मैनेजर है एक प्रकार से, जहाँ पर पहला माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सेट के रूप में यहाँ पे बना और बहुत सारी चीज़ों को इसको यूज़ किया गया। तो यहाँ पर कैलेंडर, ब्राउज़र, ब्राउजिंग ऐसे काम होते हैं। मतलब ये एक प्रकार से है कि इन्फॉर्मेशन, जैसे आप जीमेल करते हो, एक कंपनी में पाँच एम्प्लॉय काम करते हैं, ठीक है, तो आए, लॉगिन किए, लॉग आउट किए, अब मेल भेजना है, कोई फाइल शेयर करनी है तो जीमेल के थ्रू करते हैं। लेकिन अब वो जीमेल वाला थोड़ा सा जो है पुराना वर्जन हो गया, इसलिए एम एस आउटलुक आया और एम एस आउटलुक पे भी वही सेम काम होने लगा। कोई मेल है, मतलब कोई मेल भेजना है, कुछ वैसी चीज़ें करनी है, फैक्स करना है, कुछ भी ऐसी चीज़ें हैं, आपको कोई चीज़ शेयर करनी है तो हम उसके थ्रू भी वो आसानी से वो सारी चीज़ें करने लगे। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी होगी। जो ये आउटलुक के बारे में, एम एस आउटलुक के बारे में आपको सिंपली बताया जा रहा है कि ये चीज़ें ऐसी हैं, इसके अंदर ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। नाइन्थ समझ में आया कि नौवां ये जो प्रश्न यहाँ पे एम एस आउटलुक का क्या है, क्या चीज़ें नहीं, इनके बारे में बोल रहा है, तो ये आपको क्लियर पता होना चाहिए कि हाँ चीज़ें इसमें ऐसी हैं या इसके बारे में ऐसा दिया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, फटाफट क्लास को लाइक करिए जिन्होंने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया, ताकि डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें आपको मिलती जाएँ। आप भी बहुत कुछ पढ़ रहे हैं, मैं भी आपको बहुत कुछ अलग दे रही हूँ, तो ध्यान से हर चीज़ को देखिए। आगे बढ़ते हैं, दसवां क्वेश्चन है, डाटाबेस क्या होता है, लिखिए। डेटाबेस जो है वो क्या है, इसके बारे में भी पूछा जा रहा है कि क्या होता है। तो कंप्यूटर की दुनिया में डेटा ही डेटा है जो वर्क करता है। तो एक किसी कंप्यूटर प्रणाली पर जितने भी आंकड़े हैं उनको डेटा को कंप्यूटर का डेटाबेस कहा जाता है। इन आंकड़ों को किसी विशेष पद्धति का अनुसरण करते हुए संग्रह कर, मतलब उस पर काम करते हुए उसको स्टोर करके रखते हैं, जहाँ पर कंप्यूटर के आंकड़ों को हम प्रॉपर तरीके से अरेंज करके रखते हैं, फिर काम आता है तो उस पर काम लेते हैं, या उनके थ्रू हम काम करते हैं, अरेंजमेंट करते हैं प्रणाली, ऐसे बहुत सारे काम हैं डेटाबेस के, जो हम ये सब काम वहाँ पर किया करते हैं, चीज़ें होती हैं। तो ये डेटाबेस के अंतर्गत आ गया, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मल्टीमीडिया की। मल्टीमीडिया क्या है? तो मल्टी अंग्रेजी के शब्द है, मल्टी और मीडिया शब्दों से मिलकर बना है। मल्टी का अर्थ होता है बहु और या विविध, जी हाँ, डिफरेंट डिफरेंट, वेरिएशन वेरिएशन, ढेर सारी वेरिएशन, कई सारी चीज़ें। मीडिया का अर्थ यहाँ पर होता है माध्यम है। मल्टीमीडिया का अर्थ है एक माध्यम होता है जिसके द्वारा बहुत सारी जानकारियों को विविध प्रकार के माध्यमों से हम, जैसे टेक्स्ट ऑडियो भेजना है, कोई ग्राफिक्स है, एनिमेशन वीडियोज़ है, कुछ भी है, तो इस तरीके से हम बहुत सारे काम वहाँ पर अनेक क्षेत्रों के काम है। मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन, मल्टी मल्टीमीडिया के गेम्स हैं, बहुत सारे काम हैं जो मल्टीमीडिया के थ्रू हम आसानी से कर सकते हैं और करना भी काफ़ी आसान सा पड़ता है। तो ये मल्टीमीडिया के बारे में है। ये एक अच्छा क्वेश्चन यूनिक है क्योंकि बहुत बार पूछा गया, इस बार भी आने की संभावना ज़्यादा है, तो इनको थोड़ा सा ध्यान में रख के लिख लीजिए, कर लीजिए कि चीज़ें ऐसी दी गई हैं तो ये आपको होना चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। अब बात कर लेते हैं आपके जितने भी अति लघुत्तरीय थे, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन थे, वो सारे के सारे हमने ओवर कर दिए, ख़त्म कर दिए। बात करनी है हमको आगे बढ़ के आपके लघुत्तरीय की, तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना ऑपरेटिंग सिस्टम को समझाइए। लघुत्तरीय प्रश्न आपके हमेशा दो नंबर के होंगे। क्या है तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, सॉफ्टवेयर का एक प्रकार होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम भी सॉफ्टवेयर के एक प्रकारों में आता है जो किसी कंप्यूटर प्रणाली के सफल संचालन, मतलब कंप्यूटर का सिस्टम है, जितना अच्छा ऑपरेटिंग सिस्टम आपका विंडोज़ जो भी लिनक्स है, जो कि जितना बढ़िया काम करेगा उतना वो बढ़िया रन करेगा। तो ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर प्रकार का है जो कंप्यूटर की जितनी भी सिस्टम है, वर्किंग सेटअप है, प्रणाली है, बेसिक स्ट्रक्चर, वो प्रॉपरली वर्क करेगा। उसके एक अरेंजमेंट का काम करना, उसको पहले फिक्स्ड करना, हर चीज़ को बहुत ईजिली बनाना ताकि वो प्रोसेस हो पाए, तो ये काम ऑपरेटिंग सिस्टम का ही होता है। ऑपरेटिंग का मतलब क्या, ऑपरेट करना। किसको ऑपरेट करना, कंप्यूटर की पूरी सिस्टम, पूरी चेन को ऑपरेट करना इंटरनली कि कैसे वो वर्क करेगा, कैसे वो रिजल्ट देगा, कैसे वो चीज़ें होंगी, ये सब कुछ देखना। फिर यहाँ पर लिखा हुआ परिभाषा के तौर पर ऑपरेटिंग सिस्टम अनेक निर्देश समूहों का एक संयोजन होता है। जैसे आपसे कोई पूछे कि एग्जैक्टली एक परिभाषा बताइए कि चीज़ें हैं क्या, तो आप यही बताइए कि ऑपरेटिंग सिस्टम अनेक निर्देश समूहों का एक संयोजन होता है जो सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर क्रियाओं के मध्य सामंजस्य स्थापित करके कंप्यूटर की प्रणाली में विभिन्न संसाधनों और रिसोर्सेज के उचित और सफल प्रयोग को हर चीज़ से अरेंज करता है, फिक्स्ड करता है, जहाँ पर ये सारी चीज़ें हमें देखने को प्रॉपरली मिलती हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर प्रणाली की विभिन्न आगत इनपुट और आउटपुट इकाई और सीपीयू की जो भंडारण इकाई है उनको कंट्रोल करने का काम अच्छे से करता है, जहाँ पर ये सारी चीज़ें अरेंज करके करवाई जाती हैं। तो वर्क में क्या होता है कि प्रक्रिया का प्रबंधन करना कि कैसे सिस्टम वर्क करेगा, उसको पूरा अरेंज करके देखना और शुरू से वर्क करवाना। मेमोरी वगैरह को भी अरेंज करके रखना कि चीज़ें कैसे स्टोर हो रही हैं, भर रही हैं तो शो होना, दिखाना, आपको पॉपअप देना कि डिलीट करिए, कैसे इनपुट आ रहा है, आउटपुट आ रहा है, वो अरेंज करना, फाइल वगैरह को बहुत सारे काम होते हैं जो इंटरनली ऑपरेटिंग सिस्टम को ऑपरेट करने होते हैं ताकि आपको बाहर से चलाने में यूज़र फ्रेंडली हो पाए और आप काम कर पाएँ। आगे बढ़ते हैं, हार्ड डिस्क ड्राइव से आप क्या समझते हैं, ये क्या होती है इसके बारे में, तो यह फ्लॉपी डिस्क के समान होती है किंतु आकार में बड़ी और तीव्र गति से चलने वाली होती है। आकार इसका बड़ा होता है, काफ़ी तेज़ एक्सेस के साथ ये चलने वाली होती है। एक कंप्यूटर में स्थायी रूप से लगी होती है, जी हाँ, प्रॉपरली कंप्यूटर है, प्रॉपरली फिक्स्ड होती है, मतलब आप निकलवा भी सकते हो और हटा भी सकते हो, लेकिन प्रॉपरली होती है, इसलिए इन्हें फ्लॉपी डिस्क के नाम से इधर उधर नहीं ले जाया जा सकता है। हार्ड डिस्क में फ्लॉपी डिस्क जैसी धातुओं की बनी एक डिस्क एक के ऊपर एक उसमें समांतर एक साथ लगा दी, कई सारी उसमें प्लेट्स लगी होती हैं, तो ये इस तरीके से वहाँ पे होता है। उसी प्लेट्स के ऊपर क्या होता है, जाके डेटा रीराइट होता है, उस पर ही वो चीज़ें घूमती हैं, वर्क करती हैं। जहाँ पर देखो आपको हार्ड डिस्क ड्राइव का फुल फॉर्म लिखने को आएगा, लिखिएगा। इतना बड़ा आंसर लिखने की ज़रूरत नहीं, थोड़ा सा आपको लिख देना है बस, बहुत परेशान नहीं होना है। इसमें बहुत बड़ा दिया है, हम इतना परेशान नहीं थे। इसमें एक चीज़ ये ध्यान रखना, हार्ड डिस्क ड्राइव की क्षमता 200 मेगाबाइट से चार सौ चालीस गीगाबाइट से अधिक हो सकती है। अब तो बहुत ज़्यादा और बड़ी भी आती है और हम उसमें डेटा अपनी इच्छा के अनुसार सेव करके रख सकते हैं। आगे बढ़िए, डेस्कटॉप के विभिन्न अवयव क्या हैं। डेस्कटॉप जो मैंने आपको पढ़ाया, जैसे बताया ना, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें होती हैं उनके बारे में। तो यहाँ पर देखिए जो स्क्रीन पर रखा रहता है, माई कंप्यूटर रहता है, माई डॉक्यूमेंट रहता है, रिसाइकिल बिन रहता है, माई नेटवर्क रहता है, internet explorer, task bar, start menu, file, folder, shortcut, ये सारी चीज़ें डेस्कटॉप पर जो चीज़ें दिखती होती हैं उन्हीं के नाम वन बाई वन करके लिखे हैं। आप हिंदी में ऐसे बनेगा तो आप ऐसे ही लिख दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ऑनलाइन कम्युनिकेशन क्या होता है। तो इसका आंसर इस पेज पे दिया था फिलहाल के लिए, लेकिन ऑनलाइन कम्युनिकेशन का मतलब है कि ऑनलाइन चैट करना। जैसे आप फेसबुक को यूज़ करो, मैसेंजर, गूगल को यूज़ करो, व्हाट्सएप को यूज़ करो, बहुत सारे ऐसे सोशल मीडिया के ऐप हैं, चीज़ें हैं जहाँ पे आप ऑनलाइन कम्युनिकेशन कर रहे हो। स्काइप के थ्रू करोगे तो वर्चुअली कर लोगे, देख देख एक दूसरे के सामने eye to eye contact, Google Meet पे भी हो जाता है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पर आप ऑनलाइन कम्युनिकेशन कर रहे हो, चाहे आप वॉइस के थ्रू कर रहे हो, चाहे आप चैट के थ्रू कर रहे हो, चाहे आप फेस टू फेस कर रहे हो, वो आप पे डिपेंड करता है। आगे बढ़िए, फेसबुक की सोशल नेटवर्किंग के क्षेत्र में क्या भूमिका है। तो सोशल नेटवर्किंग के क्षेत्र में प्रायः हम सभी क्षेत्र आते हैं जहाँ पर हम आमतौर पर सार्वजनिक परिवेश में रहते हैं और विभिन्न विभिन्न लोगों से मिलते हैं वर्चुअली। तो यदि फेसबुक, ट्विटर, गूगल समूह आदि में जुड़ा है तो प्रक्रिया को सोशल नेटवर्किंग कहा जाता है। सोशल नेटवर्किंग कोई भी क्षेत्र छूता नहीं, हर जगह फैला हुआ है जहाँ पर आप चीज़ों को देख रहे हो काफ़ी। तो फेसबुक की बात आती है, फेसबुक का अर्थ होता है चेहरे की पुस्तक, जिसका ढूंढना अर्थ होता है कि एक ऐसा पेज जिसमें आप बहुत सारे यूजर्स होते हैं और पर्स-, अलग-अलग पर्सनैलिटी के लोग होते हैं, वहाँ पे जो है आप उनसे प्रॉपर तरीके से बात कर रहे हो, चीज़ों को शेयर कर रहे हो। हमेशा हर चीज़ डिसएडवांटेज ही नहीं देखा करिए, अच्छे एडवांटेज भी देखा जिस पे वो काम करते हैं, सीखते हैं, तो ये चीज़ें आपको हेल्प करेंगी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह है पीडीएफ, ठीक है, portable document format, full form आता है। तो वीडियो किस प्रकार से, तो वीडियो को किस प्रकार से अपलोड करते हैं। पीडीएफ वगैरह आपको जैसे कहीं एम एस वर्ड पे अपलोड अपलोड करना है, हर जगह का साइट और सर्वर दिया है, तो आपकी फाइल में जिस भी आपने ड्राइव में रखी है वो चीज़ें, चाहे पीडीएफ रखा हो या वीडियो रखा हो, जिस भी सर्वर पे आपको अपलोड करना है वहाँ पे इंसर्ट का ऑप्शन आता है। आप जाएंगे इंसर्ट में फाइल में, फाइल में जाने के बाद आप इंसर्ट में का ऑप्शन क्लिक करेंगे, वहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा और जहाँ आपको उस चीज़ को अपलोड करना है वहाँ पे अपलोड लगा देंगे। तो ये क्वेश्चन अच्छा है फिलहाल के लिए, देखो आता है या नहीं। फिर एम एस वर्ड का परिचय दीजिए, क्या होता है। एम एस वर्ड भी एम एस ऑफिस का एक हिस्सा है, पार्ट है, जहाँ पर हम लोग ब्लॉग लिखते हैं और एसे लिखते हैं, लेटर लिखते हैं, ऐसे बहुत सारे काम करते हैं। लिखने का एक टेक्स्ट पैड है जहाँ पर आप लिखने का काम करते हैं। तो ये पूरे के पूरे अट्ठारह प्रश्न हो गए ख़त्म, आपका एक मॉडल पेपर हो गया समाप्त कंप्यूटर का। इस तरीके से मैं सभी सब्जेक्ट का आपको एक दो ज़रूर, मतलब जो भी हो पाएगा मेरे से मैं आपको करवा दूंगी कम समय के अंदर। तो उम्मीद है कि क्लास अच्छी लगी, आपने क्वेश्चन को रिवीजन किया। ये टेलीग्राम पर दे देंगे, लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग समय पर आइए, सीखिए, कोई समस्या है तो पूछिए, ऐसा स्माइल करिए, पढ़िए, हार्डवर्क करिए। Bye bye, take care, next में मिलते हैं, सी you soon.